देश, विदेश, विजगुरु नानक नाम लेवा, वीव जियो, पैन जियो, सजनो, सत संगियो, आओ, दसम पाशाजी ती दित्ती दाथ, फते दी सांज करिये, वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फते, साखी दी विचार, शुरू करतों पहले, रूक मातर, आपना परचे देना संग नीक रहेगा, मैं कमरजीत सिंग, उमर सत्तर साल, लुद्याना पंजाब दा वस्नीक, पितापुर की कारव विच गुरुबाणी, गुरुषिक की गुरुमत दा महौल ते वातावरन होन करके, पिछले पजाश साथ साल तों पहला साखी सुनन दा ते फेर साखी सुनां दा सिल्सला चलता रहा, जो होन तक जारी है, साखी दे विच इस नमी साखी जिदे विद्मू ना दिता गया है, इंटरनाशनल साखी कम्पिटिशन विच हिस्सा, सेवा, योगदान पांदा सिरफ इक को ही मनुरत है, कि गुरु साखी दे विच्चों जो सेद, सिख्या, गयान सानू मिल सकता है, ओ संगते नाल फिर साजय कीते जा सकते। गुरुनानक जोत ने दस जामेयां विच्च मनुखी जामा तारन करके ते इक इक जामे नू अपने सरीर ते हंडाा के उना कटनावा दे तो मिलन वाली सेद सिख्या दा एक सूमा बना दिता। साथे सारे इतिहास विच ओ साखिया ने जिनानों गुरु साभ ने अपने सरीर ते हंडाया और हर सुवाल दा जो आप किसे ना किसे रूप विच गुरु साभ दी जीवनी तो सानू मिल सकता है। शाय दी दुनिया दी कोई ऐसी होर तरम होवे जिस विच इना कटनामा दा विचार ते प्रग्टावा ते ओना तो मिलन वाली सेद ते सिख्या नू दिता होवे। गुरुनानक साभ दी जोद ने दस जामया विच जोद ओहा जुगत साही शाय काया फेर पल्टी है। जोद गुरुनानक दी जल्दी नहीं। जीड़नने दस जामया विच सानू वक्रे वक्रे रस्तियान आईं वक्रे वक्रे तरीकियान आईं। गुरुबानी ते चलंदी सेथ दिती ते साड़े वास्ते आज भी ओ गुरुनानक दी जोद साइब श्री गुरुदंग साप जी दे रूप विच हर स्वाल दे जवाब देन लेई हाजर है साखी पाई मांजी दी ओडेनाल विचार दुबारा सांजी करन्दा मनुरत कुछ वकरा है साखी दे कटनावा ते डेटेल थोड़ी काट पर साखी दे विचो मिलन वालियां सेध सिक्या ग्यान चानन मुनारे वांगू साड़ा मार्ग दर्शक कर सकन उना ते ज्यादा है एसे तरह संगत जी स्रोत्यानों वी एही बेंती है कि वो हर कटनामा तो ए सेध लैन कि एते गुरुजी की चा रहने सानू की सनेहा दे रहने साड़े वास्ते की नवी गाड़ी रा पाके ते सानू गुर्मत ते मार्ग ते चलाना चांदे ने इसलेए साखी दी कटनामा तोड़ियां काट रहन गियां संखे पिज रहन गियां सेध सिक्या ते एंफसेस फोकस ज्यादा रहे था पाई मंजी दा पहला ना तीर्था सी ते तीर्था जी मंज बिरादरी नाल दल्लक रख दे सी कोना दा पिंड दा नावी माई कांग सी पाई मंज जी इक अमीर शाहुकार रसूखदार मुखी सान पिंड दे सकी सर्वर दे अनुयाई सी सकी सर्वर दी उस पिंड दे विच बहुत मानता सी तीर्था जी ने अपने कार विच एक पीरगा सकी सर्वर दे बनाई होई सी जिस दी पूजा करन लई बाकी भी सकी सर्वर उथे अंदे सी सुब आदे पाई मंज जी एक बहुत नेमरता वाले मिट बोल रहे सैन शीलता वाले द्यालू पुरिश सी जेडे हार वेले लोडवन दी मदद करननू मनों त्यार रहन दे सी प्रभू अगती दे विज लगे हुए सी पर फेर वी मन विज अधियात्मक उडारी दी बड़ी बेबल तांग सी मेरा मन लोचे है गुरुदर्शन ताईं विलब करे चात्रिक की नयाईं त्रिखा ना उत्रे सांत ना आवे गुरुदर्शन देख प्यारे जीओ सो इस अवस्ता विज शेवा कारज कर रहे सी पीर दी पूजा कर रहे सी पर मन अजे टिकेया नहीं सी एक दिन स्वेरे स्वेरे आई तीर था जी दे कान विज एक अवाज आई ते उना दा मन मुगद हो गया उना आके देखिया इक सिख कुछ बोल रहा है ते उना ने रोप के पुछया आई जी एक की गा रहे हो एक की बोल रहे हो की सुना रहे हो ता उस सिंग ने बड़े प्यार नल पीज़गे उतर देता ये मेरे गुरु नानक दी बानी है ते इस बानी विज़ अगे वी साच दी गाल होई है पून ही साच दी गाल होएगी ते आन वाले समय विज़ भी हमेशा Сाच दी ही गाल होएगी सच सुनाय सी सच की बेला सिंख कोलों पुछ के ए पता लगा कि गुर्णानक दी बाने विच गुर्णानक दी पंजवी जोद सदकुर सचेपाश्या गुरु अर्धन जेवजी माराज बिराद मान हान ए अम्रसरदे विच शेवाकार्जां विच लग्य हुयान ते यह सुनके पाइती था जिदा मन द्रवित हो उठेया वो जिस गुरु दी बानी एन्नी मिठी है जिस गुरु दी बानी विच इतनी कशिश है खिच है उस कुरु दे दर्शन विच कितने प्रभावशाली होंगे सो मन हिल गया, मन अपना आश्रा लबन लग गया जाके गुरु अर्जन दे माराजी दे दर्शन करन दा मन बनाया इक वारी पाई मांज जी जदों अम्रसर दे विक्चों लांग रैसी तो उना दा चित कीता के गुरु साथ जी दे दर्शन कीते जान बेबल मन ने इनी खिच पाई कि सारा कारज जटके ते गुरु जी दे दर्शना वास्ते गुरु दरबार विच आप पहुंचे गुरु दर्बार विच उना ने देख्या बहुत वड़ा एकाठ हर किसम दे पिछोकड वाले लोग बिलकुल शांत ते सैन शीलता दे महाल विच अराम नाल बैठे होए कीरतन सुन रहे हैं जदो कीरतन दी तुने पाईती था जिदे कान विच पई ता ओ मन मुगध हो गये सारी दोड मुग गई सारी जड़ी तांग मुग गई नाम दी कुमारी विच इनने खुब गये की दर्शन देखत ही सुद की ना सुद रही बुद की ना बुद रही मत में ना मत है ते बभी है वंगूं तडप के सिक नार गुरुजी दे पूल हाजर होए जाके मत्था टेक उना दे चरना विच बैठ के अपना थां टिकाना पता दसया गुरुजी नूं पहले इस सारी कल दा ज्यान सी की पाई तीर था एक वड़े बिनादरी दा परमुक प्रताहन है अच्छा रसूकदार है तान दौलती परमार है ते वैसे प्रभु प्रेमी है ता गुरुजी ने उसनों एक सनेहा देता की पाई तीर था तौ इन एक एने वड़े बिरादरी दा पैरोकार है तेरा असर है रसूक है तौ उना वास्ते सेवा करन वेले हर वेले हाजर लेंदा है तौ उसे अपने काम लगा रहे तो क्योंकि ए जिड़ा सिखी दा मारग है ये निमरता दा मारग है ये सैनशीलता दा मारग है ये त्याग दा मारग है ये कुर्बानी दा मारग है ते इसले तौ आपने कारज विच लगा रहे ते गुरुजी ने यहां सिखी दा मारग पतली तार ते तुरन वरता है वाट हमारी खरी उडीनी खन्यों तिक्की बहुत पीणी ते सूपर है मारग मेरा शेख फरीदा पंत स्वार्स मेरा ते तुसी जदो पाईमान जी ने किसे गल दा कोई ते आने कीता ते चरन पकड़ के कह देता कि साई जीओ उन सिरफ नाम दान दिओ उन होर नहीं कुछ सुजदा पूर नहीं कुछ सुनदा उन अपने चरना कमला दे विच निवास देओ ते आपना सिख बना लो ते गुरु अर्जन देव जी माराज रहमत दे काराए बक्षिट दे काराए उनना ने आके पाई मंज दे सिर्थे मेर परे आत रख्या उनु नाम दान दी दात बक्षी ते सिखी दे जहास दा मुसाफर बना तोर लेया पाई जी ने कारजान तो भी इनकार कर देता ते क्या कि उन में तोड़े कोली रवांगा ते सेवा करांगा पर गुरु जी ने उना नुक्या कि आई मंज सिखी ते सिखी नहीं टिकनी इसले इक वरी कार जाओ ते अपना सिखी दा प्रचार शुरू करन दा हीला वसीला रस्ता बनाओ पहो मंजी उन दा हुकम मन के इक वरी कार अपने पेंड आए आने आई ओ पीर गा सक्खी सरवर्दी दरगानू टा देता अपने सजन्स स्वेलेयानू इसने आदे दिता कि पाई तरम दा मारग सिखी दा मारग है ते ए सुख ए खुशियां ए प्राब्तियां सिरफ गुरु अरजन दे माराजी दी रहमत बक्षिस सत्काही मिल सकदियां हाना ते आओ असी राल के सिखी दे मारग वाल अगर सर होई है उना दे विचार सुनके कई सकी सर्वर उना नू आके उना दे नाल पाठ भी करना शुरू कर लिया ते सिखी वाल उना दा चुकाव भी हो गया ते एक गुरु जी ने उपाईमान जी ने एक फैसला कीता ते असी एक तरमसाल बनाईए जिते असी बैटके आपस वेचे सिखी दी विचार ते बाणी दा उचारन कार सकीए अजे एक तरमसाल दी वो सारी चाली ही रही सी इस सकी सर्वर दे कुछ वड़े रसूख दाराने आके पाई जीनू मना किता कि ए रस्ता छाड़ देओ ते उसे अपने सकी सर्वर वाले बिरादरी दे विच चलो नहीं ता बहुत वड़े नुकसान उठाने पहन के और वड़ी तकलीफ चाह जाओ गे ते परपाई मांजी ने निमरता पर नाल अटल होके संगजी एथे ते आन करो ने मरता दे नाल अटल होना इरादे विच पका होना उतना ही जरूरी है उना ने जाके एही कह देता कि मेरा था होन एही रस्ता है सो मैं ते जे होन सिर्फ गुरु अर्जन देटी मारे दी सिखी दा ही पालकां ते की पाना वरत्तिया कि होली होली सखी सरवर्ते बंदे हटने शुरू हो गए इक दिन पाई तीर्था जी दे सारे पशू डंगर रातो रात मार गए कोई कारण ना पता लग सक्या की की होया है अगले दिन ग्वांडियां दे डंगर भी इसे तरह मरने शुरू हो गए ते सारे पिंड वे चे तारना पहल गई कि ये सारी क्रोपी सखी सरवर्त दी ना सेवा करन करके ये सारे पिंड ते आ गई है लोका ने पाई दी था जिनू छाट देता ओना ना लगोल चाल बांध कार देती ओना दी मायक हालत दिनो दिन दिनो दिन कमजोर हुन दी गई पर भाई मान जी ने सिदक दा बला नहीं छड़िया इरादे नू पका रख्या हर आपकड नू गुरुदुई इम्तियान समझक अनू निभाया और उदे विचों हल्क डिया ते पाई मान जी ने हुली हुली उस पिंड विचों भी जान दा मन बना लेया एक दिन जी सिंग आए ते आके उनना पाई मान जी दा पता पुछ के ते उननने क्या कि गुरु जी दा एक सनेहा तवानू है चिठी है ते ये सुनके पाई मान जी नू चाह चाड़ गया है पुरु अरजन दे माराग मेनू याद कर देने अजेवी मेरा त्यान रख रहने ते मन विच बहुत उलास आ गया और वसिंग ने क्या कि हुकम है ये चिठी देनी ता है ये वीर पे पाई तीर था दे दे ले पिस्वेल दी मायक हरत विच से संगत जी ए थोड़ा जा अंदाजा लाई ए सिख दा सिदक किते है माया दी अन्होद किते है ते सिंग ने के में उस सागर तो पार उतारा कीता है सिंग पाई तीर था जिनने अपने पत्नी ने अलसला कीती भी असी ये गुरुजी दा सनेहा लेना ता जरूर है ते उनना नहीं पत्नी ते परवार ने भी उनना ही से योग देता उने क्या मैं लेया हो निया मैं परबंद कर ले निया उने अपने ते तीदे गैने जाके व वो आके सिंग नूँ देता ते चिठी लेले एसे तना कुछ समाबाद फिर एक होर चिठी आई सनेया आया पर नाल शर्त फिर ओई सी चिठी देनी ता हैं जे पची रुपए पाई तीर्था दे सके ता पाई तीर्था जिदी अक्षा मेंच हंजू आ गए पाई तीर्था जिने कि आँ माराज तुसी जानी जानो तुसी इमतियान ले रहे हो मैंनू गन्या मेहर करो मैंनू उदब देव मैंनू हिम्मत देव मैंनू ताकत देव महत्या gateway ऑं पाई जिदी जनानी ने इस्तरी ने जा पाई तीर्था जिदी जनानी Says realize उना नू जाके एही कई भी तुसी साटे वाला मकान ले लो ते उदे विच तुसी बदले विच सानू कुछ माया दे जो ताकि साटा जीवन निर्बा हो सके ते उस नमे मुखी ने क्या मैं ये ठीक है मैं मन लेना माँ पर मेरी एकनाल शर्त है कि उस कारदे विच पाई तीरता दी जी पत्नी बतार सेवादारनी माई मेड़ दे साबनल कम करेगी ता मैं ओ ले सकांगा पाई जी बड़े निरास हो गए और उना दी पत्नी ने फिर तीरज मंद आया कोई दिक्कत नहीं कोई नहीं तोसी गुरु जी दी सनेहे नू हुकम नू मननो दूसरे दिन सवेरे पाई माँ जी दी पत्नी ने अपना समान संभाल के उस पर दान दे कारजा के काम करना शुर लेए तुझे पिंड जाके अपना गुजारा करन लेए कावेचन दा काम शुरू कर लेए ते कावेच के काड़ा गुजारा करन लग पै संगर जी थोड़ा अंदाजा लगाओ एक रसूखदार अमीर तनाट शाहुकार रुत्बे वाला जिदे पिछे सैंकडे दे नमरां वेच अनुए आई हान ओहन नाम दी खुमारी वेच गुरू दे प्यार वेच इतना गना गना खुब गया है कि उनुक किसे चीज़ दी कोई लोड नहीं रही कावेचना ते कारदा गुजारा करना को जड़ी दूसरी चिठी आई सी ओदे वेच गुरू जी ने क्या पाई म उसी अमरसर आ जाओ तोडि सेवा दी लोड़ बडा चाद ए कि क्या मेंनो गुरू जी ने बुला लेया है। गुरू जी ने मेनो याद रख्या है। गुरू जी ने मेरे जमे सेवा लाई य हैं ते बेबल हो सिम्रन कर दे पाई तीर था जी गुरुजी दे दरबार जा पहुंचे ते गुरुजी ने हुकम लाया पाई तीर था तोसी लंगर दी सेवा संबालो हो ठीकिन होड़ी है उनानू बाकी संब्ै बंदयानू पता सी की एव भैरनादरी तहन टे और न ने पाई मंच दे नाल नाल नाम भी लाउना शुरू कर ले आए और आई मंच जी ने लंगर दी सेवा विच वर तन मंचने शफाईचर ने आए गए संगत दी सेवा करने ते उना दे लंगर लें लकडा ले आने हैं एक कही सारे दिन एक कारोबार एक प्रोग्राम ऐसे तरह चलदा रहा गुरु जी नो सारी खबर पहुँच दी रही एक दिन गुरु जी ने आके पाई मांच नो पुचया पाई मांच जी तोसी लंगर कितों चक दे हो सारी संगत एक दम हैरान होगी कि गुरु जी ने की सुवाल कीता है पाई मांच जी ने निमरता साइथ हाथ जोड़ के किया सचे पाद्शा एथे लंगर विचों ही छाकला ना हाँ गुरु जी ने एक नमा कौतक वरताया के पाई मांच यह तो फिर कोई सेवा ना होई ना सेवा कीती मजूरी विच लंगर चाकले यह मजूरी है सेवा नहीं है दुनियावी बंदे दे दिमाग विच इस तरह दी जाल सुनके कई तरह दे स्वाल उट सक देयान पर पाई मांच जी ने कोसे मेले गुरु चर्ना देवते मथा ठेके किया ठीक है गुरु जी तुसी मैंनो सेवा दे अर्थ समझाए हान मैं आज तो लंगर विच पोजन नहीं चकाँगा तेर यसे तरह दूसरे वारी गुरु जी ने फेर इक इमत्यान होर पाया कि पाई मांच जी होन की चाकरे हो उना क्या जी संगत दे जूटे पतल बार जड़े डिगदे हन ते उना दे नाल जड़ा पोजन लगा होंदा है ओ छक के गुजारा कर लाने हो पुरु जी दी करड़ी इमत्यान दी हाद दिखो उना ने क्या ओ पोजन ता पशू पंचिया लेई है तुसी उना दा पोजन के में ले सकते हो आई मंच जीनों इस गाल दे विच भी पुरु दा हुकम भी सिरफ नजर आया रजा विच रेंदी जाच ही सिरफ काई उना ने ओवी छकना चाड़ देता है अगले दिन तो लकड ले आन वे ले दो मुठे लकड दे ले उन पहला मुठा गुरु के लंगर विच देना दूसरा मुठा वजार जाके वेच के अपने पोजन्दा परबंद करना ते जेड़े पैसे बाच जाने और गुरु की गोलक दे विच पा देने संग जी हर था दे ते ते आन देना गुरु जी किस तरह दे इम ते आन लेंदे हन। ते सिक्की सिदक वाले श्रदालू किते तक पहुंच जान दे हन। सो अगला वाकिया एहाया वी एक वारी शाम नो पाई मंज जी लकड लैन लही जंगल गए लकड उना ने बन के सिर्ते रखी ते उसे समय बहुत हनेरी तुफान मी इनने जोर्दा आया कि पाई मंज जी रस्ता पूल गए थिड़क गए हनेरी रे विच कुछ दिखिया ना ते ओ तीरे तीरे हौली हौली आंदे आंदे एक खूब इच दिख पे है आई मांज जी खूब इच दिखिये सी उना दे पैर खूब दे टैनल लग गए लकड़ा वाला गठा उना ने सिर्ते रखिया ते बाणी दा पाठ सिमरन शुरू कर ले आउं रात इस तरह लंग सिंगा ने जदो पाई मांज दी पाल शुरू कीती ते पता लगा कि पाई मांज ता रात दे आए ही नहीं हान ते इने नो सनेया आगया कि पाई मांज जी खूब इच डिगे हुए हान सो सारया ने दोड़न के सिंगवल जान दी कोशिश कीती पर देखो मेरे सदकुर सच्चे पाध्षा गुरू अर्जन देव जी दी उना ने नंगे पैरी दोड़के ते उसकूवल चले गए संगता ने क्या सादकुर जी जोड़ा था पालो ते उना न क्या मेरे सिक नूँ ऐस मेले मेरी लोड है जदो ओ पहुंचे ते एक सेवादार ने क्या कि पाई मांज जी एक रसी लटका रहे हैं यह रसी नूँ पकड़के ते तुसी बार आ जाओ तब पाई मांज ने ओ तो ही जवाब दिता पहले गुरु कर दियां लकड़ा पहले बार कड़ो एक इलियां हो जान गीयां मैं सिर्टे रखिया हम यहांने सुखियां लकड़ा लंगर्देविच पुचान यहां मेरी जिम्मेवारी है ड्यूटी है सेवा है गुरु ने रह बार आये तां देख्या कि सद्कुर्षचे पाथ्षाह पुरुवर्जन दे महाराज आप खड़ेयान आगया वना दे शर्ना ते सीस्न वालया ते हंजुआ ना लतो देता ते फिर सद्कुर्षचे पाथ्षाह ने प्यार विच आके ते पाई मजनु चप्थी पाले ते पाके क्या सिंगा सिखा तु अपने इमते आंच पास होया तेरा सिखी सिद्क तैनु एते तक लेया आया मज प्यारा गुरु को गुरु मज प्यारा मज गुरु का बोय था जाग लंगन हारा ते बुरु जी ने पाई मजनु चाती ननाल ना सीने ननाल ना अतरपत कार देता किया सिंगा तेरी बगती परवान तेरी सेवा परवान तेरा सिद्क परवान तेरा इरादा परवान तेरा निश्चा परवान मांग की जाना है पाई मांग जी ने क्या महाराज कोई चीज नहीं चाहिए थी, कुछ नहीं चाहिए था, उन्हा क्या नहीं मांग दी चाहिए है, सद्पर सब को इस त्वड़ा देता हुआ किसे चीज दी लोड ने, गुरुजी दे तुबारा मजबूर करनते पाई मंग जी ने मंगया कि सत्कुर सचे पाद्शा मंगन दी तांग ही मुख जाए अंद्रों मंगन दी पामना ही खतम कारते हो दो नमबर ते फेर पाई मंज जी ने मंगया कि सत्कुर सचे पाद्शा अखीर ले स्वास तक ये साथ इसे तरह बने आ रवे मेरी अखीर ले स्वास तो अड़े चर्ना दे विच ते खतम हो ती जी मंग उना ने मंगी कि सेवा ते सिम्रन वाली ये ड्यूटी मेरे को लों कदी भी ना खोई जाए जिनाचर मेरे नैन पुराण हाथ पैर चल देयान इसे वा मनू इसे तरह मिली रवे संगर जी देखो मंगया सभकूछ अपने वासते की मंगया पुरु जी ने कहा कुछ अपने वासते महाथ पैर पैमाज ने पता नहीं किस्वेले किस सिख तिसकी तो धिरक जावे ते उन्हों गुरुतों मूण बोड़ना प्यावे गुरुजी ने उन्हें जदों चौथा वी जदों मंगया ते साढ़े वास्ते मंगया साथी वास्ते सेद हैं साड़े वास्ते एक हुकम है कि असी सेवा सिंब्रंदे नाल आपनियां इच्छावानू कटा के लोग सेवा लई जीड़ा हर विले तत पर रहना है उन संगत जी साखी जड़ी है गिये बहुत लंबेरी अजे है इदे विच फेर पाईमा जी नो उना ने गुरु जी ने वापस होना दे पेंड पेंड पह पहुंचे ते उना ने देखिया कि सब कुछ अगे दी ही तरह ही उसे तरह लहर बैर हो गई है वो कार उसे तरह उना दे पत्नी दे कोल है उना दे प्यार सदका उस नमे प्रतान ने उना नू अपनी पैंड बना लिया ते आपने बच्चे नू पालन दी जिम्मेवारी दे थे पाइब मन्ज जी ने परचार शुरू कर देता और दुबबा रिजन दे विच गुरु अर्जन दे महाराजी ने उना नो वड़ा परचारक था तपेया और उना ने बहुत वड़ा परचार दा एक सिल्सला चलाया अजे वी जिला हुशारपुर दे विच पाई मंज जी दे ना ते एक गुरुद्वारा है गद्धी पाई मंज जी गुरुद्वारा पिंड कंग माई कंग संग जी एनिक बेंती प्रवान करना इस सारे उद्धम उपराले दे विच्चों एही है कि गुरुद्वी दियां दितियां सिख्यावां जिसनों पाई मंज ने इतने प्यार यतन मेनत नाल कमाया उदा एक किनका असिवी अपनी रोज मरा दी जिन्दगी विच किते पाके ते गुरुद्वी गाल सुनके मन के मन विच वसा के अपने जीमन दे विच उनों लागू करके गुरुदे कार उजल मुख पहुंच सकी है सो इन ही बेंती प्रवान करने एक कोई सिख्या तोड़े वास्ते नहीं है मैं भी तोड़े भर का निमाना सिख्यां सो आव सारे रल के संगती अर्दाश मिच अपने सारी संगत लई शिक समाज लई एक नरोय समाज बनान लई यतनशील होई है नाम सिम्रंदा अबियास जा सारी रखिये फिर फते दी सांज करो गजवज के बुलाओ वाहे ग्रुजी का खाल्चा वाहे ग्रुजी की फते